हेलो welcome students, आज हम पढ़ेंगे संस्कृत surbhi ही class8 चैप्टर 13 या 14, कहीं पे चैप्टर 13 है तो कहीं पे चैप्टर 14 है, बट अब चैप्टर का नाम देख लीजिए, आचार्योपदेशाः। आचार्य और उपदेशः मीन्स आचार्य का उपदेश। सो स्टूडेंट्स, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कोई भी डाउट क्वेरी कुछ भी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट करना ना भूलना। तो देखिए, संस्कृते नाटकानां परंपरा अति प्राचीना अस्ति। संस्कृत में नाटकों की परंपरा अति प्राचीन है। इयं परंपरा साम्प्रतमपि निर्बाध रूपेण प्रचलति। यह परंपरा इस समय भी निर्बाध रूप से चल रही है, मीन्स बिना किसी रुकावट के चल रही है। विंशतशताब्दा गुर्जर प्रदेशीय श्रीमूलशंकर माणिकलालया अज्ञिकेनापि श्रीमूल शंकर माणिकलालयाज्ञिकेनापि अनेकानि पुस्तकानि रचितानि। कि 20वीं शताब्दी में, विंश विंश शताब्दा मतलब शताब्द्याम मतलब 20वीं शताब्दी में गुजरात प्रदेश के श्री मूल शंकर मणिकलाल याज्ञिक ने भी अनेक पुस्तकें रची। तेषु संस्कृत भाषायां संयोगिता स्वयंवरं प्रताप विजयं छत्रपति साम्राज्यं च वर्णयन्ते। उनमें संस्कृत भाषा में संयोगिता स्वरम्यम मतलब संयोगिता स्वयंवरम, संयोगिता स्वयंवरम, प्रताप विजयम और छत्रपति साम्राज्यम का वर्णन करते हैं। तो किस चीज़ का वर्णन करते हैं? एक संयोगिता स्वयंवरम, सेकंड प्रताप विजयम और थर्ड छत्रपति साम्राज्यम। ये तीन चीज़ों का वर्णन करते हैं। छत्रपति साम्राज्यम तु ऐतिहासिकम नाटकम अस्ति। और छत्रपति पति साम्राज्यम जो है ये तो ऐतिहासिक नाटक है।
नाट्ये अस्मिन् छत्रपति शिवराजस्य शौर्यपूर्ण कार्याणाम् एवं तत्कालिक यवन सम्राट् दुर्नीति विरुद्ध संघर्षस्य अन्ते च स्वराज्य संस्थापनायाः चित्रण अस्ति, चित्रणम् अस्ति। जो छत्रपति साम्राज्यम जो ऐतिहासिक नाटक है, उस नाटक में या इस नाटक में छत्रपति शिवाजी के शौर्यपूर्ण कार्यों का एवं तात्कालिक यवन सम्राट की दुर्नीति के विरुद्ध संघर्ष का और अंत में स्वराज्य की स्थापना का चित्रण है। प्रस्तुतो अयं नाट्यांशः छत्रपति साम्राज्यम इति नाटकात् एव उद्धृतः। और यह प्रस्तुत नाट्य का नाट्य जो है वो अंश छत्रपति साम्राज्यम इस नाटक से ही उद्धृत है। अस्मिन् शिवराजस्य अस्मिन् शिवराजस्य गुरोः श्री रामदासस्य उपदेशाः सन्ति। और इसमें क्या है? इसमें शिवाजी के गुरु श्री रामदास के उपदेश है। शिवराज जो यूज़ किया गया है वो शिवाजी के लिए यूज़ किया है। तो आगे देखिए, राष्ट्रभक्ति भावना भरितो अयम अंशः निदर्शनीयः। और राष्ट्रीय भक्ति की भावना से भरा ये अंश देखने योग्य है। आई होप स्टूडेंट्स इतना आप लोगों को क्लियर है। ततः प्रविशति रामदासेन सह शिवराजः। और फिर उसके बाद रामदास के साथ शिवाजी प्रवेश करते हैं। ठीक है। शिवराजः, अब शिवराज ने कहा, क्या कहा? स्वप्रश्रयं विनम्रता पूर्वक। शिवराज ने क्या कहा? दिष्टयाद्य कृतार्थतां गमितो अस्मि चिरप्रार्थितेन भगवत प्रसाद अधिगमेन। मीन्स सौभाग्य से आज मैं बहुत समय से प्रार्थित भगवान की कृपा पूर्वक आने से सफलता को प्राप्त हुआ।
मीन्स शिवराज ने विनयता से विनय विनम्र पूर्ण कहा कि आज मैं बहुत सौभाग्यवान हूँ या फिर कृपा मतलब दयालु, कुछ भी मतलब इस टाइप से बोल सकते हैं कि कृतार्थ हूँ। क्यों? क्योंकि इतनी बार प्रार्थना करने के बाद भगवान खुद आए यहाँ पर इस प्रकार से, मतलब ऐसे ही, मतलब कि मैं इतनी बार से, इतने टाइम से याद कर रहा था, इतनी बार प्रार्थना कर रहा था यहाँ आने के लिए, तो इतने दिनों के बाद भगवान जो है उन्होंने मुझ पर कृपा किया उन्होंने। तो इति पुष्पस्रजं कंठे समर्प्य पादयोः पतति। इस प्रकार पुष्पहार गले में समर्पित करके पैरों में गिरते हैं। मीन्स वो धन्य हैं, वो जताना चाहते हैं, मतलब बताना चाहते हैं उनको। तो श्री रामदास मीन्स उनके जो गुरु थे श्री रामदास, वो कहते हैं भारतैकवीर, भारत के एक वीर, उत्तिष्ठ, उठो, धर्म राज्य संस्थापनार्थम शंकर अंशेन अवतीर्णस्य तव भवतु सर्व सर्वत्र अप्रतिहतो विजयः। कि धर्म के राज्य की अच्छी प्रकार से स्थापना के लिए शंकर के अंश के द्वारा अवतरित तुम्हारी हर जगह निर्विघ्न विजय हो। मतलब उन्होंने आशीर्वाद किया कि तुम हर जगह विजय हो। शिवराज, तो शिवराज कहते हैं उत्थाय, उठकर। शिवराज उठकर क्या कहते हैं? प्रतिगृहीताशी ही, आशीर्वाद प्राप्त हो गया। अब श्री रामदास, श्री रामदास कहते हैं व्यवस्थित वर्णाश्रमे अस्मिन् भारते वर्षे दुष्कृतां हिंसनं साधूनां च परित्राणम् एव क्षत्रियस्य परो धर्मः। व्यवस्थित वर्णाश्रम में इस भारतवर्ष में दुष्कर्मियों को मारना और सज्जनों की सुरक्षा ही क्षत्रिय का परम धर्म है। तत् नयमार्गम अवलंब्य उत्पथगामिनो नृपाधमान् च उन्मूल्य प्रवर्तय स्वधर्म शासनं यतः।
अर्थात इसीलिए नीति के सहारा लेकर, नीति का सहारा लेकर, नीति के मार्ग का सहारा लेकर कुमार्गगामी मीन्स बुरे मार्ग में चलने वाले जो चल रहा हो, कुमार्गगामी और अधम राजाओं को जड़ से उखाड़ कर अपना धर्म राज्य स्थापित करो। यतः क्योंकि, क्योंकि अब देखिए क्यों कहा उन्होंने, क्योंकि वृत्तम यथा धर्म भयेन रक्ष्यते नृभिस्तथा नैव नरेंद्र शासनात् धर्मान सदाचार परानतो नृपः प्रजाहितज्ञो नियमेन पालयेत्। फर्स्ट लाइन में देखिए कितने अल्फ़ाबेट्स है, मतलब कितने वर्ण है, बहुत सारे हैं। ये श्लोक ऐसे ही कहा गया है, मतलब श्लोक जो है ना वो अलग तरीके से गाया जाता है, तो वो श्लोक गाना किसी मैं और चैप्टर में, जो श्लोक का चैप्टर है उसमें सिखाऊंगी। तो पहले ऐसे ही पढ़ लीजिए श्लोक को। वृत्तम यथा धर्म भयेन रक्ष्यते नृभिस्तथा नैव नरेंद्र शासनात् धर्मान सदाचार परानतो नृपः प्रजाहितज्ञो नियमेन पालयेत्। अर्थात जैसी मनुष्यों के द्वारा धर्म के भय से चरित्र की रक्षा की जाती है, वैसी राजा की आज्ञा से नहीं। सदाचारी प्रजा के हित को जानने वाला राजा नियम से धर्म का पालन कराए। तो ये जो है मतलब वो जो श्री रामदास थे वो शिवराज से कह रहे हैं कि जैसे मनुष्य के द्वारा धर्म के भय से चरित्र की रक्षा की जाती है, वैसे राजा की आज्ञा से नहीं। सदाचारी प्रजा के हित को जानने वाला राजा नियम के से धर्म का पालन कराए। मतलब क्योंकि जो शिवराज थे वो धर्म के पालन करने वाले थे, वो बुरों पर जो भी अत्याचार वगैरह होता था उनसे उनकी रक्षा करते थे, जो असहाय थे उनकी रक्षा करते थे, अपनी प्रजा की रक्षा करते थे। इसीलिए उनसे ये नीति वाक्य किसने कहा? उनके गुरु रामदास ने। तो ये सुनकर शिवराज कहते हैं, भगवान, कि हे भगवान, तव अनुग्रहेण अद्य निवृत्तम मे मोहावरणम। आपकी कृपा से आज मेरा मोह का आवरण समाप्त हो गया। मीन्स मोह का जो पर्दा था वो समाप्त हो गया। नवीकृतश्च साम्राज्य संस्थापनोत्साह।
और साम्राज्य की स्थापना का नया उत्साह सा कर दिया गया। मीन्स जो मोह का पर्दा मुझ पर था वो आपकी इस बातों से, आपकी इन बातों से हट गया है और साम्राज्य की स्थापना का उत्साह नया सा कर दिया गया। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी translation में बेनिफिट मिले। और कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए और हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द इसके एक्सरसाइज को अपलोड करें। और क्या पता आप देख लीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर अपलोड कर दिया है तो उसका लिंक जो है यह दोनों जगह पुट कर दिया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। श्री रामदास, तो श्री रामदास कहते हैं वत्सः, क्या कहते हैं कि वत्स तव सहाय्यार्थं प्रतिमठं मया निर्मीयन्ते राष्ट्रभाव भाविताः शतशो युवगणा। तुम्हारी सहायता के लिए मेरे द्वारा प्रत्येक मठ, मठ मतलब आश्रम में राष्ट्रीय भावना वाले सैकड़ों युवाओं के समूह तैयार किए जा रहे हैं। तदी में, इसीलिए। अब देखिए आगे फिर एक श्लोक है। व्यायाम योग पचितांग सत्वा विद्या कला दंडनय प्रतिष्ठिताः राष्ट्रैक भक्ता उपधा विशोधिता भवन्तु ते भाविरणे सहायाः। दोबारा देखिए, व्यायामयोगोपचितांग सत्ता विद्या कला दंडनय प्रतिष्ठिताः राष्ट्रैक भक्ता उपधाविशोधिता भवन्तु ते भाविरणे सहायाः। अर्थात ये किसने कहा? श्री रामदास ने कहा। क्या कहा? राष्ट्र के एक भक्त व्यायाम और योग से प्राप्त अंगों की शक्ति वाले विद्याओं, कलाओं, दंड नीति में कुशल, धर्म अर्थ में संस्कारित भविष्य में होने वाले युद्ध में तुम्हारी सहायता करने वाले होवे।
ठीक है, आगे देखिए, शिवराज कहते हैं, अहो परमार्थ तो भगवतैवारब्धे राष्ट्र उद्धरण उद्यमे अहम तु निमित्त मात्रमेव। कि अहो, अरे, अब अरे गुरुजी को उस सेंस में नहीं, बट ऐसे ही समझ लीजिए कि अहो, संस्कृत में ही आप अहो समझ लीजिए। वस्तुतः भगवान द्वारा ही आरंभ किए गए राष्ट्र के उद्धार के कार्य में मैं तो निमित्त मात्र ही हूँ, मैं तो कारण मात्र ही हूँ। तो ये सुनकर श्री रामदास कहते हैं, वत्स कि बेटा वत्स, न केवलम शिष्य इति त्वमसि मम प्रेमास्पदम, कि तुम न केवल मेरे शिष्य बल्कि प्रिय हो। अपि तु त्वमसि मे द्वितीयं हृदयं त्वद त्वदधीनैवास्ति मे साध्य सिद्धि। अपितु तुम मेरे द्वितीय हृदय हो, तुम्हारे हाथ में ही मेरे लक्ष्य की प्राप्ति है। तन्मया सततं सावधानेन उदीक्ष्यते त्वद् विजयध्वज प्रसरः। इसीलिए मैं निरंतर सावधानी से तुम्हारी विजय पताका का लहराना सादर देखता हूँ। सांप्रत्यपि त्वां निर्विण्णम् उपश्रुत्य संप्राप्तो अस्मि अहं तव प्रोत्साहनार्थम एतद् दुर्गराजम। मीन्स इस समय भी तुमको दुखी सुनकर मैं तुम्हारे प्रोत्साहन के लिए इस विशाल किले में आया हूँ। सो स्टूडेंट्स, अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर और, और कोई चैप्टर चाहिए या और कोई टॉपिक चाहिए तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए उनके साथ, ताकि उनको भी translation में बेनिफिट मिले। चलिए आगे देखिए। अथ त्वां स्वकर्मणि अभिप्रवृत्तं वीक्ष्य प्रतिष्ठे अहं धर्म प्रवचनाय दुर्गांतरम। अब तुमको अपने कार्य में लगा हुआ देखकर मैं धर्म के उपदेश देने के लिए दूसरे किले की ओर प्रस्थान करता हूँ। मतलब तुम परेशान थे, डाउट में थे, जिस वजह से मैं यहाँ आया और अब जब देख रहा हूँ कि सब कुछ ठीक है, अब मैं दूसरे किले में प्रस्त की ओर प्रस्थान करता हूँ। मीन्स और किसी को भी सहायता की ज़रूरत होगी तो मैं उधर प्रस्थान करता हूँ। शिवराज, ये सुनकर शिवराज कहते हैं, भगवतानुग्राह्य अयम जनो भूयो दर्शनेन। ये जन मतलब ये जो शिवाजी है, फिर आपके द्वारा दर्शन से कृपा करने योग्य है। मीन्स मैं दोबारा से आपके दर्शन के लिए प्रार्थी हूँ। श्री रामदास, तो श्री रामदास कहते हैं, भारतैक वीर, भारत के एक वीर, संपादयतु तवाभीष्टम भगवती परदेवता, तुम्हारे इच्छित को भगवान परमात्मा पूरा करे। मीन्स तुम जो चाहते हो वो ज़रूर हो, भगवान उसमें सहायता करे। मतलब तुम मेरी जो दर्शन करना चाहते हो वो भी मिले और तुम जो जो लाइफ में चाहते हो वो सब कुछ मिले। इति निष्क्रांतः, ये कहकर निकल जाते हैं। कौन निकल जाते हैं? श्री रामदास वहाँ से चले जाते हैं। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को ये चैप्टर बिल्कुल क्लियर है। कोई भी डाउट क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.